Radhe Radhe Shri Ji ki kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे Baigan Ka Bharta. तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। Baigan Ka Bharta बनाने के लिए ये हमने आधा किलो बैगन लिए हैं। ये देसी बैगन है। देसी बैगन हल्के बैंगनी कलर के होते हैं। बैगन को हमने अच्छे से धोकर साफ कर लिया था। अब चाकू से इस तरह से कट लगाकर चेक कर लेते हैं कि बैगन में कोई कीड़ा वगैरह तो नहीं है। तो देखिए ये पूरा बैगन क्लीन है। अब हम दूसरे बैगन में भी इसी तरह से कट लगाएंगे। कट लगाकर इसी तरह से चेक कर लेंगे। देखिए ये वाला बैगन भी क्लीन है। अब हम बैगन को रखते हैं साइड में। अब चलिए बैगन को भून लेते हैं। गैस को ऑन कर लिया था। गैस पर हमने इस तरह की जाली रख दी है। जाली पर बैगन को इस तरह से रखेंगे और पलट पलट कर इस तरह से हम बैगन को अच्छे से भून लेंगे। बैगन को आप डंठल की तरफ से जरूर भून लीजिए, क्योंकि ये डंठल की तरफ से अच्छे से पक जाएंगे तब ये अंदर से भी पक जाएंगे। तो इस तरह से हमने पलट पलट कर बैगन को अच्छे से भून लिया है। ये देखिए बैगन कितना सॉफ्ट हो गया है। ये देखिए बैगन अंदर तक पक चुका है। अब हम बैगन को एक प्लेट में निकाल लेते हैं। गैस को ऑफ कर देंगे। दूसरा बैगन भी हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। बैगन देखिए अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। अगर आप Baigan Ka Bharta बैगन को भून कर बनाएंगे तो बहुत ही सोनापन आता है बैगन को भूनने से, और भरता भी बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में। तो देखिए इस तरह से हम बैगन का छिलका निकाल देंगे। ये बहुत आसानी से छिलका निकल जाता है। ये देखिए बैगन छिलकर तैयार हो गया है। अब हम बैगन को डंठल की तरफ से काट कर निकाल देंगे डंठल। तो इस तरह से काट देंगे। अब आप बैगन को इस तरह से चेक कर लीजिए। ये देखिए बैगन क्लीन है। ये देखिए दोनों बैगन छिलकर तैयार हो गए हैं। अब हम चाकू की सहायता से बैगन में इस तरह से कट लगाएंगे कि बैगन छोटे छोटे पीस में कट जाए। आप चाहे तो हाथों से भी मिक्स कर सकते हैं बैगन को। ये देखिए बैगन को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब चलिए बनाना शुरू करते हैं। गैस को ऑन कर लेंगे। फ्राई पैन में एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल डाल देंगे। तेल देखिए अच्छे से गर्म हो गया। एक तेज पत्ता डाल दिया है। छह सात लहसुन की कलियां काट कर डाल दी हैं। एक इंच अदरक का टुकड़ा काट कर डाल दिया है। दो हरी मिर्च काट कर डाली है। एक चौथाई चम्मच हींग डाल दी है। हींग पेट के लिए बहुत फायदेमंद होती है, तो आप हींग जरूर डाल दीजिए। अब इस तरह से चला लेते हैं, हल्का सा भून लेंगे। दो प्याज को काट कर डाल दिया है।
अब प्याज को हल्का सा ब्राउन करेंगे इस तरह से चलाते हुए। ये देखिए प्याज भी हल्की सी ब्राउन हो गई है। दो टमाटर काट कर डाल दिए हैं। अब टमाटर को अच्छा सा सॉफ्ट कर लेंगे। कम से कम दो मिनट तक चलाते हुए आप टमाटर को इस तरह से सॉफ्ट कर लीजिए। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे, एक चम्मच स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अब मसालों को दो मिनट तक इस तरह से चलाते हुए भून लेंगे, जिससे कि मसालों का कच्चापन दूर हो जाए। ये देखिए मसाले भी अच्छी तरह से भूनकर तैयार हो गए हैं। ये हमने एक प्याली फ्रोजन मटर ली है, इसको भी डाल देंगे। अब मटर डालकर भी दो मिनट तक हम अच्छे से पका लेते हैं। अब हम इसमें बैगन डाल देंगे, जो हमने बैगन को कट करके रखा था। बैगन डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कम से कम तीन चार मिनट तक आपको इस तरह से चलाते हुए बैगन को अच्छे से पका लेना है, जिससे कि ये मसालों में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए बैगन। तो ये देखिए बैगन भी अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं मसालों में। अगर आप इस तरह से Baigan Ka Bharta बनाएंगे तो Baigan Ka Bharta बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। अब कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। Baigan Ka Bharta बनकर हमारा रेडी हो गया है। ये बहुत ही स्वादिष्ट बना है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। ये देखिए, देखने में जितना अच्छा लग रहा है उतना ही खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है। अब चलिए सर्व कर लेते हैं। ये Baigan Ka Bharta बहुत ही स्वादिष्ट बना है। अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो सभी लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। हरे धनिए से डेकोरेट कर देंगे। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आती है तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।